हेलो दोस्तों, मैं हूँ Shiuly और आप सबका स्वागत है मेरी किचन में। आज हम बनाएंगे seviyan laddu, वो भी बनाएंगे बिना घी, बिना चाशनी और बिना कोई तेल के, और कंडेंसड मिल्क भी यूज़ नहीं करेंगे, फिर भी बिल्कुल क्रंची seviyan laddu बनाकर तैयार करेंगे। इसके लिए मैंने ये देखिए लच्छा सेविया लिया है। ये लच्छा सेविया होते हैं, ये पहले से ही भुने हुए रहते हैं, इसीलिए ज़्यादा भुनने की ज़रूरत नहीं पड़ती। तो इनको हम तोड़ लेंगे हाथ से। मैं यहाँ पर दो पैकेट यूज़ करने वाली हूँ, जो बीस रुपये वाले पैकेट होते हैं। तो ये एक पैकेट है। हाथ से जितना हो सके उतना हम तोड़ लेंगे, चूर कर लेंगे। और यहाँ मैं दूसरा पैकेट डाल रही हूँ। हाथ से बहुत अच्छे से रगड़ रगड़ के इसको चूर करना है, जितना हो सके उतना हमें चूर चूर करके लेना है। देखिए मेरा हो चुका है। अभी मैंने इंडक्शन के हीट चालू कर दिया है और हीट को मैंने बिल्कुल लो पर रखा है। लो हीट में हम इसको भून लेंगे, लगभग पाँच से छः मिनट के लिए भून लेंगे। हीट को ज़्यादा मत कीजिएगा क्योंकि ये सेवियाँ पहले से ही भुने हुए रहते हैं, इसलिए ज़्यादा भूनने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। लो हीट में रख के हम पाँच से छः मिनट के लिए भून लेंगे। ये देखिए बहुत ही अच्छा सा सुनहरा कलर आ चुका है। अभी हम इनको निकाल के ले लेंगे एक प्लेट में और इनको ठंडा होने देंगे। ये देखिए मैंने इस प्लेट में ले लिया है और इनको छोड़ देंगे ऐसे ही ठंडा होने के लिए। इनको छोड़ देते हैं और अभी हम इस कढ़ाई में डाल देंगे मलाई। ये देखिए यहाँ पर पौना कप जितना मलाई है, चार दिन का मलाई है, बहुत ज़्यादा पुराना मलाई नहीं है, तो ये मैं अभी डाल दूँगी। और इसके साथ साथ हम डाल देंगे शक्कर अपने स्वाद के अनुसार। मैं यहाँ पर एक कप से थोड़ा कम, मतलब लगभग पौना कप जितना यहाँ पर शक्कर डाल रही हूँ। हीट को मीडियम से थोड़ा सा लो पर रखेंगे और शक्कर को अच्छे से घुल जाना तक वेट करेंगे। चलाते रहेंगे लगातार ताकि नीचे से जले ना। और अभी हम इसके साथ साथ डालेंगे इलायची। आप चाहे तो हाफ टी स्पून जितना इलायची का पाउडर यूज़ कर सकते हैं। मेरे पास इलायची का पाउडर नहीं था, इसीलिए मैं डाल रही हूँ दो इलायची फोड़ के। ये देखिए ऐसे मैंने फोड़ लिया है और ऐसे मैं डाल दे रही हूँ। यहाँ पर मैंने जो मलाई लिया है ये गाय के दूध का मलाई है, जो रेगुलर दूध आता है घर में उसी का मलाई मैंने इकट्ठा करके रखा है चार दिन का, तो वही मैंने यहाँ पर डाला है। और ऐसा करके बिल्कुल मावा जैसा स्वाद आएगा और इसमें घी डालने की भी कोई भी ज़रूरत नहीं है। शक्कर अच्छे से पिघल चुका है। अभी हम इसके अंदर सेवियाँ डाल देंगे। सेवियाँ डाल के फटाफट इसको मिला लेना है, बहुत ज़्यादा लेट बिल्कुल नहीं करना है, फटाफट मिला लेना है। मैंने कुछ ड्राई फ्रूट्स को पहले से ही रोस्ट करके रखा था। आप चाहे तो ड्राई फ्रूट्स को छोटा-छोटा बारीक-बारीक काट के सेविया के साथ-साथ ही डाल सकते हैं और इसके साथ-साथ ही रोस्ट कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास पहले से ही रोस्ट किया हुआ था तो वही मैं यहाँ पर डाल दूँगी। और आप देख सकते हैं कि मलाई के साथ सेविया बहुत अच्छे से मिक्स हो चुका है। और ज़्यादा देर तक रखेंगे तो ये बिल्कुल सूख जाएगा और laddu बांधने में हमें परेशानी हो जाएगी।
इसीलिए यहाँ पर मैं ड्राई फ्रूट्स डाल दे रही हूँ और अच्छे से मिला ले रही हूँ। फटाफट मिलाएंगे और हीट को बंद करके इसको निकाल लेंगे। मिक्सचर अभी काफ़ी गर्म है, हाथ को गीला कर लेना है और laddu को बांध लेना है। और इस laddu को गरम गरम ही बांधना है। अगर ठंडा हो जाएगा तो ये बहुत ही कड़क हो जाएंगे और ये laddu बांधने में बिल्कुल भी आसानी नहीं होगी, बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। ये देखिए दोस्तों, हमारा एक laddu बंद कर तैयार हो चुका है। इसको हम रख लेते हैं और इसी तरीके से बाकी सारे लड्डुओं को हम बनाकर तैयार कर लेंगे। अगर laddu बनाते बनाते आपका मिक्सचर सूख जाता है, कड़क हो जाता है, तो इसको थोड़ा सा गर्म कर लीजिए। गर्म करने के बाद फिर से आप बहुत ही आसानी से लड्डुओं को बांध पाएंगे। लेकिन दूध या पानी ना मिलाए, उससे क्या होगा कि इसका क्रंचीनेस ख़त्म हो जाएगा। देखिए दोस्तों, इतने laddu हमने बना लिया है और भी कुछ बाकी है। ये देखिए, सारे लड्डुओं को हमने बनाकर तैयार कर लिया है। बहुत ही अच्छे, बहुत ही क्रंची laddu बने हैं। इसको फ्रिज के बाहर सात आठ दिन तक रख कर खाया जा सकता है और फ्रिज के अंदर एक महीना तक इनको आप स्टोर करके खा सकते हैं। चलिए दोस्तों, आज के लिए यहाँ तक ही मिलते।